प्यास की कीमते लगातार बढ़ रही है और पिछले कुछ दिनों के अंदर इसकी रिटेल कीमतों में 70 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है अब यह 60 से 70 रुपए किलो बिक रहा है जबकि कुछ हफते पहले तक प्यास का ओसत रेट करीब 40 रुपए किलो था वहीं व्यापारियों का कहना है कि प्यास की कीमतों में 2 सप्ता या उससे अधिक समय तक गिरावट की कोई उमीद नहीं दिख रही है अगर सरकार अपने स्तर पर प्यास की सप्लाई में कुछ सुधार करती है तो रेट कुछ कम हो सकते हैं प्यास कारोबार से जुड़े लोगों का कहना है कि अग मद्धे तक लोगों को प्यास के लिए ज्यादा रकम खर्च करने पड़ेंगे। मुंबई महांगर्ट शेत्र में प्रतिदिन लगभग 1500 टन प्यास की खपत होती है। वर्तमान में सप्लाई प्रतिदिन लगभग 1100 से 1200 टन है। जबकी सरकार के पास 4.7 लाक टन का बफर स्टॉक है। मिड़े की रिपोर्ट के मुताबिक हर साल बरसात के मौसम में और उसके बाद प्यास की कीमतें आसमान चूती है। पिछले साल अपवाद रहा क्योंकि केंद्र सरकार ने घरेलू बाजार में परियाप्त सप्लाई सुनिष्चित करने के लिए प्यास के निर्यात पर प्रतिबंद लगा दिया था। लेकिन प्याज किसानों ने निर्यात लाब के नुकसान को लेकर विरोध किया और लोक सभाचुनाव से पहले मई में प्रतिबंध हटा दिया गया। महाराष्ट्र में आगामी विधान सभा चुनावों से पहले किसानों का समर्थन हासिल करने के लिए केंद्र सरकार ने अब प्याज निर्यात के लिए नियूंतम मूल्य सीमा हटा दी है। इसके चलते कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। अभी महाराष्ट्र की राजन प्याज उगाने वाले क्षेतर में आते हैं। सरकार यहां प्याज किसानों के लिए परयाप्त काम करने में विफल रही है। जिसका असर हाल ही में हुए संसदिय चुनावों में साफ तौर पर देखा गया। जिसमें सत्तारूर पार्टी के उम्मीदवार वहां अपनी जीतने में विफल रहे Bureau Report Market Times TV